के पी नियूस के कनाटका बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं श्विनिया आपके साथ सबसे पहले सभी को कल होने वाले स्वतिंतरता दिवस की बहुत बहुत शिपकाम आए इस मौके पर कल शाम पांच बजे अन्मूर पालिस में के पी नियूस 24-7 वारा एक शाम आजादी के नाम एवं सम्मानकारिक्रम का आएजन किया जा रहा है जिसमें आप सभी का स्वागत है स्वतिंतरता दिवस की खुशी में हमारे साथ जरूर शामिल हो तब शुरू करते हैं समाचारों का सलसला तालिक नज़र डावते हैं आज के मुख्य समाचारों पर बीदर शहर में स्वतिंतरता दिवस की मौके पर हर ओर तिरंगे नज़र आ रही है आज़रों का सलसला शुरू करते हैं समाचार विस्तार से तले समाचार स्थानिया बीदर के नेरो स्टेडियम में 36 वे स्वतिंतरता दिवस की तयारियां जले भर में चल रही है ऐसे में स्कूल कॉलेजों में सबसे अधिक तयारियां की जाती है जहां वे भिन्ल प्रकार के कारिक्रमों का आयूजन कर चातर चातराओं को सम्मानित किया जाता है जले भर में द्वजा रोहन की तयारियां जोरू पर चल रही है स्वतिंतरता दिवस के अधिर पर चारो और देश का ध्वच नजर आता है चाहे वह वहानों पर हो वह कार्याले हो दुकानों सहित अन्य जगर पर भी ध्वच ही ध्वच नजर आते हैं इस मौके पर कुछ गरीब लोगों का एक बड़ा समूह विभिन शहरों और ग्रामों में सरक और सिगनल पर ध्वच बेचते हैं ऐसा ही बीदश शहर में पिछले दो दिनों से चल रहा है विभिन साइस के ध्वच अलग-अलग कीमतों के होते हैं केपी न्यूस के न्यूस एडिटर डॉक्टर मसूद ने इन लोगों से बात की उन्होंने कहा कि उन्होंने ध्वच की लागत से कुछ ही जादा पैसा मिलते हैं जिससे वह संतुष्ट है हाला कि मसूद का मानना है कि अगरिब लोगों के हातों में तिरंगा लिए सरकों पर धूप चाओं में बेचने के लिए लगभग घंटों की महनत के बाद भी उतने तिरंगे नहीं बिकते जितनी उनकी महनत होती है अगर हम सब तिरंगे का सम्मान करते हुए इन लोगों से खरीदे तो इनका भी रोजगार चलेगा कैमरामन संतोष का करते रविवार को बस्वकल्यान में शहीद हुए स्थानी पुलिस थाने के A.S.I. गुरलिंग गया एकलिंगा का जिले के हुलसूर तालुका में पूरे स्थरकारी सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया यहा पुलिस ने हवा में तीन राउंट फारिंग कर गुरलिंग गया को अंत परिवार में एक व्यक्ति किसी पत पर हो तो कई लोगों को उस चेत्र में ले जाने की श्रमता रखता है। जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें। KP News 24-7 बीदर शहर में बहतर शिक्षा का एक मातर केंद्र के पुलर मुल्यांकन की मांग की है। एक पत्र में सीम ने केंद्री मंत्री का ध्यान देरी और अरपर्याक्त मौनसून की ओर आकरशित किया। जिसने कई तालुकों और जिलों खास कर राजिके पूर्वी हिस्सों में आपदाई है। सुखा प्रबंदन 2016 के लिए मैनुवल कोर राजिसरकारों द्वारा सुखी की खोशना के लिए पैरामीटर निर्धारित करते हुए 2020 में उद्यतन किया गया था। मेरा द्रड विश्वास है कि जलवायू परिवर्तन से उत्पन अन्यमित मौसम की स्थिती और हमारे किसानों को और क्रिशिक शेत्र पर इसके प्रतिकूल प्रभाव के कारण उत्पन होने वाली गंभिर स्थिती का स्थिक जवाब देने के लिए माबदन्डों का करना महत्पूर है उनने कहा कि जलवायू परिवर्तन के कारण अन्यमित मौसम पैटन से उत्पन उभरती चुनौतियों का स्थिक समाधान करने के लिए एक व्यापक पुनरमुल्यांकन की आवशक्ता है पत्र में पिछले कुछ वर्षों की एक व्यथित कहानी को रिखांक उपर एक अमिट चाप छूड़ी है उनने कहा कि फसलों की विफलता पानी की कमी और सामाजिक आर्थिक कठिनाई या नई वास्तविकता का पर्याय बन गई हैं जिसे किसार असुरक्षित और अनिस्टित्ता की स्थिति में हैं उनने मौसम संबंधी आकड़ों के माधिम से स्थिति की गंभिरता को रिखांकित किया जिसमें करनाटका में वर्तमान दक्षिन पस्चिम मौसम के दौरान अपेक्षित और वास्तवी कवर्शा के बीच स्पष्ट अंतर को दशाया गया है करनाटका फुलिस ने इस साल की शुरुवात में करनाटका प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी के पी सीसी की वेबसाइट को है करने और उसे बदलने के आरोपों में हसन स्थित एक कंपनी से जुड़े तीन लोगों को दस अगस्त को गिरफतार किया था आरोपियों के पहचान धरमेश चैन, सिधार्थ और वेंकटेश के रूपे हुई है भारतिय जन्ता पार्टी भाजपा के साथ काम करने वाली एक राजनीतिक रंणीति फिर्म वाराहे एनलस्टिक से जुड़ा मुख्य आरोपी अभी भी फरार है यह घटना इस साल फरवरी की है जब के पीसीसी ने राज्य विधानसभा चुनाओं से पहले अपनी वेबसाइट पर साइबर हमलों की सूचना दी है हैकर्स ने केवल अधिकारिक वेबसाइट को हटाने में सफल रहे गल की इसे एक भ्रामक क्लोन से बगल दिया जिसने कॉंग्रिस पार्टी पर तीखे हमले किये फरजिग अपसाइट के जरिये कॉंग्रिस ने ताउं की छेटछाड की गई तस्वीरों के साथ सांप्रदाइक्ता और भुष्टाचार की जूटे आरोग प्रचारिक किये गये के पी सी सी ने साइबर अपराद पुलिस द्वारा जान शूरी करते हुए एक आपचारिक शिकायत दर्च की एक दशक पहले धर्मस्तर के पास उजीरे कॉलेज की छात्रा सौजन्या के साथ वलातकार और हत्या के मामले में लंबी जांश की बाद अदालत ने गिरफ्तार आरोपियों को बरी कर दिया जिसके बाद योती के लिए ज्याय की गुहार लगाई गी पीडित के परिवार ने सियम को एक स्याचिका स्वंपी और मांग की कि जिसने भी उसकी हत्या की है उसे दंवित किया जाना चाहिए सुलिया सहीर दक्षिन कर नर्जिले के कुछ हिस्सों में विरोत प्रदर्शन और याचिकाएं आयोजित की गई इस मामले से संबंदित हाला की संगर्श के तरीके और रूप अलग हैं शिश्टाचार के पक्ष में आवाजें फिर से सुनाई दे रही हैं कॉंग्रिस पार्टी ने पहले ही साफ संदेश दे दिया है कि हम सौजन्या के पक्ष में हैं तो अब बीजेपी की बारी है सांसद और बीजेपी के प्रदेश अधेफ नलिनकुमार कतिल ने मैंगलोर में प्रेस कॉंफरेंस की और कहा कि वह सौजन्या को न्याई दुलाने के लिए विरोत प्रदेशन करेंगे मैंगलोर में बोलते हुए नलिनकुमार कतिल ने कहा कि 37 तरीकों को उड़पी जिले के भाजपा विधायकों के साथ बेल्थांगडी में विरोत प्रदेशन किया जाएगा चातर से रेप और हत्या के मामले में पुलिस जाँच के बाद CID और CBI जाँच में संगर्श हुआ आखिरकार CBI ने कहा कि गिरिफतार किया गया ग्यक्ती आरोपी नहीं है BJP ने तब भी इस मुद्दे पर संगर्श किया था उन्होंने कहा कि अब BJP फिर से पूरे मामले की दोबारा जाँच की माम करेगी वक्त एक और छोड़े से ब्रेका जल लोटेंगे ब्रेके बाद हिंदुस्तान के हर कोने में हम है मौचू 24 घंटे हालाथ पर गहरी नज़र खबरों से जुड़े चुपते सवालाथ और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनाशनल न्यूस की सबसे बहतर कवरेज जो आपको रखती है हर पल बाखबर देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP News 24-7 नूर एजुकेशन ट्रेस्ट बीदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एमेड और बीएट कॉलेज बीदर रिकॉगनाइज़ बाई NCTE Delhi and affiliated to गुलबर्गा उनिवर्सिटी गुलबर्गा अडमिशन आर ओपन फॉर दा अकैडमिक यर 2022-23 विशेशग और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप करने के लिए नूर एमेड और बीएट कॉलेज में दाखला लें और शान्त वातवरण में शिक्षा प्राप करें बीदर शहर में बहतर शिक्षा का एक मातर केंदर नूर एमेड और बीएट कॉलेज शापूर गेट बीदर फो नमबर्स डबल नाइन फोर फाइट तुएट त्री नाइन तू जिरो देखे बास स्वागत है आपका देखते हैं समाचा बिल भुथाप कर रहे हैं ठेके दारोंके मामले में शनिवार को मैसूर में सी एम सिद्रामिया ने जभाब देते हुँए साफ किया कि बीजेपी कार में 40 PhrIGN कमिशन की जांच कि बिना बिल का भुथान किया जा सकता शनिवार को मैसुर में बोलते हुए स्टीयन ने कहा कि चालिस विजदी कमिशन के मुद्धे पर लोगों ने बीजेपी को खारिच कर दिया है आयोग को बीजेपी पर आरोप साबित करना है चालिस प्रतिशब कमिशन की जांच चार ती में कर रही है जांच पूरी होने तक बिल का भुकता नहीं किया जा सकता बिना जांच के बिल का भुकता कैसे करे गैर दोशारोपन ठेकेदारों के लिए कोई समस्या नहीं लेकिन दोशी ठेकेदारों के लिए समस्या होगी तीन साल पहले सारे काम पूरे हो गए उन्होंने ठेकेदार से पूछा कि अब वह विल के लिए इतनी जल्दी कैसे कर सकते हैं प्रख्याद भारती वैग्यानिक और पदमश्री बुसकार से समानित M.R.S. राव के नाम से मशूर मंचनहली रंगास्वामी सद्यानाराईन राव का रववार शाम सादवजे बेंगलोर के टाटा नगर स्थित उनके आवास पर दिरका दोरा पड़ने से निदन हो गया वह अपने हमशासन, वैग्यानिक ज्यान, धहर्य, मात्र भाशा, स्वभाव और पिएचडी छात्रों के मारदर्शन के लिए जाने जाते थे जो हलाल नहरू सेंटर पौर एडवानस साइंटिफिक रिसर्च के पूरवध हिक्ष के परिवार में उनकी पत्नी पदमा एस राव और दो बेटे शरत और रोहन है एमार सत्यनारायन राव के सहयोग्यों ने टियन नाई आई को बताया कि उनका अंत्रिंशन्सकार उनके एक बेटे के ब्रिस्बेन से लोटने के बाद मंगलवार को किया जाएगा विजापुर शहर में जैधीम सेना द्वारा हर साल की धरा इस साल भी वस्वनगर अनात आश्रम निकपंद्रागस को अनात बचों के साथ की तैयारियां जैधीम द्वारा की जारही इस संभन में जिमेदारों ने बताया कि जिमेदारों ने बात की विजापुर से फेरोश प्रत्यों जेल्ला कारे करते रिगे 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 और कोई उची जवाब नहीं दिया मलिक ने स्विकार किया कि उन्होंने कानून और नयाए मंतराले में नोट्री के रूप में कुछ अधिवक्ताओं के चैन के लिए उनसे राशी प्राप्त की है रिश्वत की रकम के अलावा विक्तिकर तलाशी के दौरान मलिके पास 4.2-3 लाख रुपए की बहसाब नकदी मिली है गाजिवाद में उनके आवासिये परिसर में 34 लाख रुपए की बहसाब नकदी भी जब्द की गई है इसके अलावा उनके और उनकी पत्नी के नाम पर कई संपतियों के दिस्तावेज भी जब्द किये रहे हैं प्रिस्तेक नजराज के मुखे समाचारों पर बीदर शहर में 33 दिवस के मौके पर हर ओध तिरंगे नजर आ रही है करनाट का बुलेटिन में जितना ही देखते हैं करनाट का बुलेटिन में जितना ही देखते हैं के पी निजराज फिन फोस्ट सवन धन्यवार इतना ही है करने हे Зबतना ही है इतना ही है करनाट के पिज्वेड़ा है झाल झाल